भारवी जिस तरह यहाँ पर जीता जा रहा था वैसे वैसे क्या है उसमें वो जो गर्व है, वो घमंड और उसके साथ वो जो अहंकार है वो भी क्या है बढ़ती जा रही थी। एक बेटे के लिए माँ की चिंता जो है मूर्खता है, तो मैं महामूर्खा हूँ करके सभी पंडित भारवी को देखकर हंसने लगे। नमस्कार, मैं हूँ हर्षिता, Vidhyaashram पीयू कॉलेज में HINDI लेक्चरर हूँ। आज हम द्वितीय PUC के तृतीय सोपान से जो एकांकी है, दूसरी एकांकी है PRATHISHODH, उसको आज हम देखेंगे। देखिए, PRATHISHODH जो है, लास्ट सेशन में PRATHISHODH के जो एकांकीकार है रामकुमार वर्मा जी, उनका परिचय हुआ था। उसके साथ साथ PRATHISHODH का प्रारंभ भी, मतलब एकांकी का प्रारंभ भी हमने किया था। देखिए, PRATHISHODH एकांकी जो है किसके बारे में है? संस्कृत के महाकवि भारवी के बारे में। संस्कृत के महाकवि जो भारवी है उसके बारे में है। जिस तरह यहाँ पर शीर्षक ही है PRATHISHODH, तो भारवी यहाँ पर PRATHISHODH लेना चाहते हैं। तो किससे वह PRATHISHODH लेना चाहते हैं, क्या हुआ उनकी कहानी आज हम देखेंगे। देखिए, लास्ट सेशन में यहाँ तक हुआ था कि जो भारवी है अभी घर नहीं आए। तो भारवी का घर ना आने के कारण उनके जो माता है, क्या है माता का नाम? सुशीला। भारवी के माता का नाम क्या है? सुशीला है। तो सुशीला बहुत ही यहाँ पर क्या है, परेशान है। उनको कौन समझाता है सुशीला को यहाँ पर? उनकी जो पति है, सुशीला का पति कौन है? श्रीधर। वो भी श्रीधर कौन है यहाँ पर? संस्कृत के महापंडित है। श्रीधर संस्कृत के महापंडित है। उन्हीं का पुत्र जो है भारवी संस्कृत के महाकवि भी बनते हैं। तो फिलहाल अभी महापंडित जो श्रीधर है वो क्या कर रहे हैं, वेदों को पढ़कर यहाँ पर वेदाध्ययन जो है वो कर रहे हैं। तो ऐसे में सुशीला का मन उसमें नहीं है। उपनिषदों के जो वेद वो पढ़ रहे थे उसमें सुशीला का मन नहीं। वो कहते हैं कि तुम यहाँ पर ध्यान दो, कहाँ पर है तुम्हारा ध्यान करके। तभी वो सुशीला कहती है भारवी। तो अभी उन दोनों में बातचीत होती है कि अभी वो कहते हैं कि भारवी, ये दूसरा दिन है कि भारवी घर नहीं आया है, क्या आपको आपके बेटी की चिंता है? तभी वो सुशीला को समझाने का प्रयास करते हैं श्रीधर कि तुम्हारा बेटा कोई छोटा बच्चा नहीं है, वो तो महाकवि है, शायद ही किसी कवि गोष्ठी में बैठकर आनंद ले रहा होगा, आ जाएगा, तुम इतनी चिंता क्यों करती हो? वो तो कवि है, कवि तो न जाने अपनी कल्पनाओं के माध्यम से कितनी सारी संसार की सृष्टि वह करता है।
तभी यहाँ पर सुशीला कहती है, अगर वह कवि है, संसार की सृष्टि वह करता है तो क्या एक माँ की सृष्टि वह कर सकता है? करे तो भी ठीक है, मगर क्या है, उसकी एकलौती माँ इस संसार में मैं ही हूँ करके सुशीला कहती है। फिर भी यहाँ पर क्या है, श्रीधर उसे समझाने की कोशिश करते हैं, सुशीला मानती नहीं है, वो अभी भी भारवी के ही चिंता में है। आखिर में गुस्से में आकर श्रीधर सुशीला से कह देते हैं कि तुम्हारा बेटा तो मूर्ख है और तुम भी। इतना ही कहते हैं। सुशीला कहती है कि हाँ मैं भी महामूर्खा हूँ। अगर एक बेटे के लिए माँ की चिंता जो है मूर्खता है तो मैं महामूर्खा हूँ करके सुशीला कहती है। तो ऐसी मूर्खता तो मैं अपने जीवन भर करना चाहती हूँ। देखिए यहाँ पर एक माँ की जो मनस्थिति है उसका वर्णन होता है, माँ की जो मातृत्व है, प्रेम वात्सल्य है, वो यहाँ पर क्या है हम देख सकते हैं। तो आखिर में क्या है, यहाँ पर श्रीधर जो है सुशीला को समझाने में ही व्यस्त रहते हैं। वो समझाते हैं कि चिंता ना करो, तुम्हारा बेटा आ जाएगा। इतना क्या है लास्ट सेशन तक हुआ था। आइए आगे क्या होगा, आगे की कहानी क्या है आज के सेशन में हम देखेंगे। देखिए यहाँ पर सुशीला तो कह देती है कि क्या है, अभी मेरा बेटा घर नहीं आया है, शायद ही क्या है कहीं आपने तो उसे घर आने से नहीं रोका है, आपने तो उसे घर आने से नहीं रोका है क्या करके पूछती है। तभी श्रीधर उसे कहते हैं नहीं, एक पिता जो है अपनी बेटे को भला घर से निकाल सकता है। तभी सुशीला कहती है हाँ क्यों नहीं, आप तो पिता हो, तो एक पिता होने के नाते आप अपने बेटे को घर से ही क्यों, आप तो अपने बेटे को धर्म से, समाज से भी निकाल सकते हो करके। तभी यहाँ पर श्रीधर कहते हैं हाँ निकाल सकता हूँ, अगर उसने क्या है अनुशासन का उल्लंघन किया, अगर वह धर्म के राह को छोड़कर अधर्म के राह पर चलने लगा तो मैं जरूर उसे क्या करूँगा, अपने घर से और अपने समाज से क्या है उसे निकालूंगा करके। मगर श्रीधर, तभी श्रीधर उसे कहते हैं नहीं, मगर अभी तो मैंने उसे घर आने से नहीं रोका है, अगर उसने मेरी बातों का क्या है गलत मतलब निकाला तो मैं क्या कुछ नहीं कर सकता करके। तभी सुशीला कहती है क्या, तो फिर जरूर आपने आपके बेटे से कुछ ऐसी बातें कही होंगी कि क्या है उसे बुरा लगे, उसे दुख पहुंचे।
तभी सुशीला कहती क्या कहा आपने करके। मैं देख रहा था, अभी तो सुशीला को पता चल गया कि जैसे ही उन्होंने कहा मैंने तो उसे घर आने से तो नहीं रोका है, मगर मैंने जो उससे बात कही, अगर उसने उन बातों का गलत मतलब निकाला, अगर वो घर नहीं आया तो क्या है इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, ये उसकी मूर्खता है करके यहाँ पर श्रीधर जो है सुशीला को समझा रहे। तभी क्या होता है, सुशीला को ये पता चल जाती है कि हाँ अभी क्या हुआ है, श्रीधर ने ही क्या है कुछ ऐसी बातें कही है कि क्या है भारवी को बुरा लगे। तो वो पूछती है आपने ऐसी कौन सी बातें कही, क्या हुआ करके, ठीक से बताइए मुझे करके। तभी वो कहते हैं कि मैं देख रहा था कि आजकल जो है भारवी शास्त्रार्थों में पंडितों को वहां हराता जा रहा था करके। तभी सुशीला कहती है ये तो गर्व की बात होना चाहिए ना आपके लिए, अगर आपका बेटा शास्त्रार्थों में दूसरों को हरा रहा है, पंडितों को हरा रहा है लगातार, तो ये तो गर्व की बात है। तो इसमें क्या हुआ करके सुशीला फिर से प्रश्न पूछती है। तभी श्रीधर कहते हैं नहीं देखो, हाँ वो जीत रहा था जरूर, वो क्या है दूसरे पंडितों को हरा रहा था, लगातार वहां जीत रहा था शास्त्रार्थों में। जिस तरह वो अन्य पंडितों को हराता जा रहा था, जिस तरह वो जीतता जा रहा था, वैसे ही उसमें क्या है यहाँ पर गर्व की सीमा को जो है वह पार करता जा रहा था, वो गर्व की सीमा का उल्लंघन कर रहा था। देखिए हर एक के लिए एक सीमा होती है, एक हद होती है, चाहे कुछ भी हो, वो हद जो है वह पार नहीं करनी चाहिए, वो जो हद है वह पार नहीं करनी चाहिए। मगर भारवी जिस तरह यहाँ पर जीता जा रहा था वैसे वैसे क्या है उसमें वो जो गर्व है, वो घमंड और उसके साथ वो जो अहंकार है वो भी क्या है बढ़ती जा रही थी। श्रीधर यहाँ पर सुशीला को कहते हैं तो मैं इसे क्या है सहन नहीं कर पाया, मैं इसे सहन नहीं कर पाया करके वो कहते हैं। तो सुशीला यहाँ पर कहती है कि क्या आप अपने बेटे से यहाँ पर ईर्ष्या करते हो, क्या आपको आपके बेटे से जलन है, ईर्ष्या करते हो आप उससे? तभी यहाँ पर कहते हैं तुम भी सच में मूर्ख हो, तुम भी सच में महामूर्खा हो। क्या भला एक पिता अपने बेटे से यहाँ पर ईर्ष्या कर सकता है? क्या कभी बीजांकुश अपने पुष्प से ईर्ष्या कर सकती है? तुम भी क्या सोच रही हो सुशीला करके यहाँ पर कहते हैं। अगर आप ईर्ष्या नहीं करते तो आपने क्या है मेरे बेटे को ऐसी क्या बातें कही, क्या कहा कि मेरा बेटा अभी तक घर नहीं आया करके सुशीला भार, सुशीला जो है भारवी के बारे में श्रीधर से अपने पति से पूछती है।
तभी वो कहते हैं कि मैंने मैंने उस पर अनुशासन किया, उसे क्या है भरी सभा में, मतलब मैंने उसकी ताड़ना की, मैंने उसकी ताड़ना की, उसे ताड़ना दी करके यहाँ पर वो कहते हैं। तभी सुशीला पूछती है क्या आपने सबके सामने ऐसे कहा? तभी यहाँ पर श्रीधर कहते हैं हाँ मैंने उसे भरी सभा में धम्बी, धम्बी मतलब यहाँ पर क्या है अहंकारी और अज्ञानी कहा करके। क्या कहते हैं श्रीधर भरी सभा में भारवी के बारे में? भारवी को तुम दम्भी हो, तुम अज्ञानी हो, तुम दम्भी हो, तुम अज्ञानी हो करके यहाँ पर श्रीधर कहते हैं। तभी सुशीला कहती है आपने भरी सभा में सभी लोगों के सामने मेरे पुत्र का अपमानित, मेरे पुत्र को अपमानित किया, ऐसे क्यों किया आपने करके वो कहती है। ठीक है, आप क्या है उसमें जो अहंकार बढ़ रहा था तो उसे रोकने के लिए क्या है आप उसको ताड़ना दी, मगर भरी सभा में क्यों दी करके यहाँ पर कहते हैं। तो यहाँ पर सभी क्या कहा, जब आपने मेरे पुत्र को ताड़ना दिया, ऐसे कहा कि तुम दम्भी हो, अहंकारी हो करके, तो बाकी जो पंडित थे उन्होंने क्या कहा करके, तभी वो कहते हैं वो क्या कहते हैं। तभी श्रीधर कहते हैं कि सारे पंडित जो है भारवी को देखकर हंसने लगे, सभी पंडित भारवी को देखकर हंसने लगे करके यहाँ पर कहते हैं। तभी सुशीला को और बुरा लगता है, आपने ऐसे क्यों किया? तभी मेरा पुत्र बेचारा अभी आपने भरी सभा में उसको क्या है उसको अपमानित किया करके। तभी यहाँ पर भारवी, फिर भारवी ने क्या कहा करके सुशीला पूछती है। तभी कहते हैं कि भारवी क्या कहता बेचारा, वो क्या है मुझे एक बार देखा फिर उसने अपनी मुंह छिपा लिया और वहां से वहां निकल पड़ा करके कहते हैं। तो सुशीला पूछती है क्या आपने मेरे पुत्र को रोका नहीं? तभी वो कहते हैं कि नहीं, अगर मैं उस वक्त उसे रोकता तो ये अनुशासन का उल्लंघन होता, मैं अनुशासन का उल्लंघन कभी भी नहीं कर सकता करके श्रीधर कहते हैं। तभी यहाँ पर सुशीला कहती है आपको मेरे पुत्र से भी बढ़कर, आपको अपने पुत्र से भी बढ़कर अनुशासन है क्या करके। देखिए अभी जैसे सारी बात जो है क्या हुआ था वो सभी बात जैसे ही सुशीला को पता चलती है तब तो वो और भी क्या है चिंतित हो जाती है। अभी क्या है तभी तो जैसे ही श्रीधर कहते हैं कि क्या है परसों जो है सभा में क्या हुआ था, किस तरह श्रीधर ने भरी सभा में भारवी का जो है अपमान किया था, वो सभी बात बोलते हैं तो सुशीला और भी चिंतित हो जाती है। तभी यहाँ पर कहते हैं कि इसीलिए तो मेरा बेटा अभी घर नहीं आया है।
आपको सबसे बढ़कर, बेटे से भी बढ़कर क्या आपके लिए आपका अनुशासन है? तभी यहाँ पर वो, तभी श्रीधर यहाँ पर कहते हैं, अनुशासन की मर्यादा पर बड़े बड़ों की बलिदान दी जा सकती है। अनुशासन की मर्यादा पर तो बड़े बड़ों की भी बलिदान यहाँ पर दी जा सकती है। तो मैं मेरे बेटे के लिए कैसे अनुशासन का उल्लंघन करता करके श्रीधर कहते हैं। तभी सुशीला कहती है कि इसीलिए तो मेरा बेटा अभी तक घर नहीं आया है, आपने अनुशासन की वेदी पर उसका बलिदान कर दिया करके यहाँ पर सुशीला श्रीधर से कहती है नाराज होकर। तब तो अभी फिर वो घर नहीं आएगा करके कहते हैं। तभी यहाँ पर श्रीधर कहते हैं कि इससे पहले भी मैंने बहुत बार उसका अपमान किया है, इस तरह इससे पहले भी बहुत बार हुआ था, इससे पहले भी मैंने उसे ताड़ना दी है, फिर तब तो वो घर आया था, अब क्यों नहीं आएगा, जरूर आएगा करके, अब क्यों नहीं आया अब तक करके श्रीधर कहते हैं। कहीं वो ससुराल तो नहीं गया होगा करके, कहीं वो अपने ससुराल तो नहीं गया करके। तभी यहाँ पर श्रीधर कहते हैं नहीं, वो मेरे आज्ञा के बिना क्या है वहां नहीं जा सकता, मेरे आज्ञा के बिना वह ससुराल नहीं जा सकता करके। तभी फिर सुशीला और चिंतित हो जाती है और वो क्या कहती है, कहीं भारवी ने आत्महत्या, वो सिर्फ इतना ही कहती है। तभी उसके बात को बीच में ही रोककर यहाँ पर सुशीला को रोककर श्रीधर कहते हैं, चुप रहो सुशीला, तुम ये क्या कह रही हो, महापंडित श्रीधर का बेटा इतना पतित नहीं हो सकता। देखिए पतित का अर्थ यहाँ पर क्या है, पापी, गिरा हुआ। पतित मतलब पापी, गिरा हुआ। तो वो क्या है, वो तो पापी नहीं हो सकता। आत्महत्या करना जो है वो महापाप है। आत्महत्या करना मतलब क्या है, एक महापाप है। वो जो पाप है वो जो मेरा बेटा भारवी नहीं कर सकता, मेरा बेटा इतना पतित नहीं हो सकता करके। तभी सुशीला कहती है फिर तो जरूर वहां देशांतर गया होगा, फिर तो जरूर वहां देशांतर गया होगा करके कहते हैं। तभी कहती है, तभी क्या होता है, फिर से श्रीधर कहते हैं कि नहीं, ऐसा भी नहीं हो सकता, क्योंकि तुम्हारे बेटे में तुम्हारे प्रति जो प्रेम है, जितनी श्रद्धा उसने तुम पर रखी हुई है, मुझे नहीं लगता कि वो तुम्हारे आशीर्वाद के बिना देशांतर जा सकता है। वो तुम्हारे आशीर्वाद के बिना देशांतर जा सकता है, मुझे तो ऐसे नहीं लगता है करके। अभी दोनों में फिलहाल क्या है, अभी बातचीत चल रही है। देखिए आगे क्या होता है, दोनों में बातचीत चलती ही रहती है, तो उतने में कुछ आवाज आती है, उतने में कुछ आवाज होती है घर में। तो सुशीला कहती है, वो तो एक पल के लिए क्या है, बहुत ही प्रसन्न हो जाती है। अभी क्या है, शायद मेरा भारवी आया होगा, भारवी भारवी करते हुए वो दरवाजे की तरफ देखती है।
तो तभी पता चलता है कि वो कौन है, दरवाजे पर आभा है। आभा कौन है यहाँ पर? भारवी के घर की सेविका है, उनके घर की सेविका है, नौकरानी है। तो वो कहती है कि जैसे ही सुशीला भारवी भारवी करके दरवाजे की तरफ देखती है तभी यहाँ पर क्या है, वो कहते हैं मैं हूँ, मैं हूँ स्वामिनी आभा। क्या कहती है वो? मैं हूँ स्वामिनी आभा करके। तभी वो कहते हैं कि तुम हो आभा, मैंने सोचा कि भारवी है। कौन कहती है ऐसे? सुशीला इस तरह कहती है। तभी आभा कहती है तो इसका मतलब अभी तक कवि घर पर नहीं आए। देखिए आभा ने कवि करके किसको संबोधित किया यहाँ पर? भारवी को। वो कहते हैं कि अभी तक कवि घर पर नहीं आए, मैंने सोचा कि वो अब तक आ गए होंगे, वो तो अब तक घर आ गए होंगे, मैंने सोचा था करके। तभी सुशीला कहती है चिंतित स्वर में उसे कहती है नहीं, मेरा लाडला, मेरा बच्चा अभी तक घर नहीं आया है। तुम मेरी अच्छी आभा हो ना, जाओ तुम अभी जाकर उसे खोज लाओ। क्या कहती है सुशीला आभा से? तुम तो क्या है, अच्छी आभा हो ना, मेरी अच्छी आभा हो, जाओ आभा तुम जाकर अभी मेरे पुत्र को खोज कर आओ करके कहती है। तभी आभा सुशीला से कहती है ठीक है स्वामिनी, मैं ज़रूर जाकर कवि को खोजूंगी, मगर उससे पहले मैंने देखा कि क्या है, वो आपका भोजन वैसे ही रखा है, आपने भोजन नहीं किया। भोजन मतलब क्या है यहाँ पर? खाना, आपने खाना नहीं खाया, अभी क्या है आप खाना खा लीजिए, मैं जाकर क्या करूंगी, कवि को खोज लाऊंगी। खोजना मतलब क्या है, मैं उनको ढूंढ कर लाऊंगी करके यहाँ पर कहती है। तभी यहाँ पर सुशीला आभा से कहती है नहीं, मैं भोजन नहीं कर सकती, तुम जाओ आभा जल्दी से जाकर मेरे पुत्र को ढूंढ कर आओ करके कहती है, खोज लाओ करके। तभी आभा कहती है ठीक है, जैसे आपकी आज्ञा, जैसे आपकी आज्ञा मैं जाऊंगी, मगर उससे पहले एक निवेदन है। क्या करके पूछती है सुशीला। तभी आभा कहती है कि कवि के परिचित कोई स्त्री आई है, वो क्या है, स्वामी का, स्वामी के दर्शन करना चाहती है, स्वामी से मिलना चाहती है। यहाँ पर स्वामी मतलब यहाँ पर कौन है, महापंडित श्रीधर। तो जैसे ही यहाँ पर आभा कहती है कि वो तो क्या करना चाहती है, श्रीधर से मिलना चाहती है, श्रीधर को देखना चाहती है, तभी श्रीधर कह देते हैं कि नहीं, मैं क्या है अभी किसी से भी नहीं मिल सकता, क्योंकि श्रीधर भी प-, वो भी क्या है यहाँ पर परेशान ही है। वो सुशीला की तरह अपनी चिंता को क्या है यहाँ पर दिखा नहीं रहे हैं, मगर एक पिता होने के कारण क्या है अभी तक पुत्र घर नहीं आया, ये जो चिंता है मन में रहती ही है, मगर वो सुशीला के सामने उसको व्यक्त नहीं कर रहे, इसीलिए तो वो यहाँ पर किसी से नहीं मिलना चाहते हैं।
एक पिता अपने प्रेम को एक माँ की जितना वह व्यक्त नहीं कर सकता, मगर उतना ही प्रेम एक पिता में भी रहती ही है अपने बच्चों के प्रति। तो यहाँ पर क्या है, श्रीधर कह देते हैं कि अभी मैं किसी से मिलना नहीं चाहता हूँ, किसी से नहीं मिल सकता करके। तो यहाँ पर सुशीला श्रीधर की बात को रोकते हुए कहती है कि रहने दीजिए, उसे आने दीजिए, शायद ही हो सकता है कि भारवी से परिचित होने के कारण वो भारवी को पहचानती है, तो शायद ही वो मेरे पुत्र के बारे में कुछ जानती होगी, आने दीजिए उसे, तुम बुलाओ आबा उसे करके सुशीला आबा से कहती है। देखिए जैसे ही सुशीला कहती है तो आबा चली जाती है, आए हैं जो कौन आए हैं मिलने के लिए, उसे बुलाने के लिए। तो यहाँ पर श्रीधर और सुशीला के बीच में फिर से बातचीत होती है। श्रीधर सुशीला से कहते हैं, देखो सुशीला, मैं समझ सकता हूँ तुम्हारी चिंता क्या है, मैं समझ सकता हूँ, मगर क्या है, तुम चिंता ना करो, मैं क्या करूँगा, प्रातः काल ही, प्रातः काल मतलब क्या है, मैं कल सुबह ही जाकर भारवी को सभी जनपदों में, सभी हर जगह जो है मैं ढूंढ कर उसे जरूर लाऊंगा, तुम चिंता ना करो करके उसे समझा रहे हैं। जैसे ही यहाँ पर श्रीधर कहते हैं कि मैं कल सुबह ही जाऊंगा, प्रातःकाल ही जाकर भारवी को ढूंढ कर लाऊंगा करके, हर जगह मैं उसे ढूंढूंगा, उसे लेकर आऊंगा, चिंता मत करो करके। तभी सुशीला व्यंग्यात्मक रूप से उनसे पूछती है, कहीं आपके अनुशासन भंग ना हो जाए, कहीं आपके अनुशासन भंग ना हो जाए करके। क्यों ऐसे व्यंग्य करती है वो? ताकि वह महासभा में जब क्या है वो सबके सामने अपमानित करते, तभी बाहर भी वहां से चले जाते हैं, तब उसने रोका नहीं था श्रीधर ने। तो अभी आप जाकर ढूंढोगे तो क्या है यहाँ पर आपके अनुशासन का भंग तो ना होगा करके व्यंग्य करते हुए पूछती है। तभी श्रीधर यहाँ पर सुशीला से कहते हैं, अनुशासन अपनी जगह और प्रेम अपनी जगह। अनुशासन अपनी जगह है मगर प्रेम भी अपनी जगह है। मैं अपने पुत्र से बहुत प्यार करता हूँ। देखिए प्रेम भी अपनी जगह, इसका अर्थ पर क्या है, वो भी क्या है अपने पुत्र से, भारवी से उतना ही प्यार करते हैं, अपने पुत्र से वो भी उतना ही प्यार करते हैं। इसीलिए वो क्या है सुशीला को समझा रहे हैं कि मैं कल सुबह जो भी हो, मुझे कहीं भी हो, मैं उसे ढूंढ कर लेकर आऊंगा, तुम चिंता ना करो करके। प्रेम ना होता तो अनुशासन की कोई मूल्य ना होता करके यहाँ पर वो समझाते हैं सुशीला को। तो वो कहते हैं कि ठीक है, मैं कल सुबह कहीं से भी क्या है उसे ढूंढ कर लेकर आऊंगा, तुम अभी चिंता ना करो करके। तो वो कहते हैं कि अगर वो नहीं मिला तो, आपके ढूंढने पर कल सुबह वो नहीं मिला तो क्या करेंगे करके सुशीला प्रश्न करती है। तभी श्रीधर कहते हैं, अगर मेरे ढूंढने पर वह नहीं मिला तो मैं क्या करूंगा, राजकीय सहायता लूंगा। मुझे विश्वास है कि राजकीय शक्ति से क्या है उसे ढूंढने पर वो जरूर मिल जाएगा, तुम चिंता ना करो, अभी तुम क्या है निश्चिंत होकर शयन करो। क्या है शयन करने का अर्थ यहाँ पर सो जाओ, सोना, शयन करना मतलब क्या है, सोना है। तो श्रीधर सुशीला से कहते हैं तुम निश्चिंत होकर अभी शयन करो, सो जाओ, प्रातःकाल ही मैं उसे ढूंढ लूंगा, कल जो भी हो तुम्हारा बेटा तुम्हारे आंखों के सामने रहेगा या फिर आएगा करके कहते हैं। श्रीधर के इतने समझाने पर भी यहाँ पर सुशीला का मन क्या है, वह निश्चिंत नहीं हो पा रहा है। मेरा पुत्र परसों गया था कौशेय रंग का वस्त्र पहनकर, कौशेय रंग का वस्त्र पहनकर और पीले अधोवस्त्र और नीले रंग का उत्तरीय पहनकर परसों मेरा पुत्र गया था। उसने उसके माथे पर चंदन का तिलक लगाया था, मैंने ही उसकी आरती उतारकर जो है मैंने उसको भेजा था, मगर अभी तक वो नहीं आया मेरा पुत्र करके यहाँ पर बहुत ही चिंता जो है सुशीला अपने बेटे के बारे में यहाँ पर कर रही है। देखिए जैसे यहाँ पर सुशीला कहती है परसों गया था मेरा पुत्र, अभी तक नहीं आया, मैंने ही अपने हाथों से उसको क्या है पुष्पमाला पहनाकर आरती उतारकर क्या है भेजा था। मुझे क्या पता था कि हमेशा की तरह आज भी मेरे पुत्र को जो है भर्त्सना मिलेगी, आज भी मेरे पुत्र को जीत के बदले में क्या है भर्त्सना मिलेगी। भर्त्सना मतलब उसको अपमानित करेंगे आप क्या करके, मुझे क्या पता था करके। तभी श्रीधर कहते हैं तो क्या है, मैंने भी सोचा कि वो हर वक्त की तरह, मतलब जब भी वो उसे अपमानित करते थे भरी सभा में, तब तो वो घर आ जाते थे। अभी इसीलिए मैंने सोचा हमेशा की तरह इस बार भी वह घर लौट आएगा, मगर मुझे क्या पता था कि वो घर नहीं आएगा करके। तुम चिंता ना करो, क्या है कल तुम्हारा बेटा जरूर आ जाएगा करके। तभी यहाँ पर सुशीला कहती है हाँ मेरा बेटा आज ही मेरे घर में होता, आज ही मेरे आंखों के सामने होता, अगर आपने क्या है शास्त्र चिंतन से भी ज्यादा जो है मेरे पुत्र को, पुत्र प्रेम को ज्यादा महत्व देते। इसका मतलब वो कह रही है कि आपको पुत्र प्रेम से भी बढ़कर क्या है शास्त्र चिंतन है, वो तो पंडित है, इसीलिए क्या है पर वो कहते हैं कि आपको अनुशासन की पड़ी है, आपको शास्त्र चिंतन की पड़ी है, आप उसे ही ज्यादा महत्व देते हो, मेरे पुत्र से ज्यादा प्रेम नहीं करते, या फिर मेरे पुत्र को उतना आप महत्व नहीं देते, उतना इम्पोर्टेंस आप नहीं देते करके यहाँ पर क्या है फिर भी जो है अपनी गुस्सा जो है वो श्रीधर पर निकालती है।
तो यहाँ पर क्या करते हैं श्रीधर, ठीक है मैंने भी थोड़ा सी थोड़ा सा जो है मर्यादा रखी थी, मैंने भी अपनी मर्यादा की जो सीमा है उसका उल्लंघन नहीं किया था, मगर मुझे क्या पता था कि मेरे बातों का इतना वह बुरा मान जाएगा कि वो घर ही नहीं आएगा करके। ठीक है, अभी जो भी हुआ सो हुआ, अभी रहने दो, अभी तुम निश्चिंत रहो, मैंने तुम्हें वचन दे दिया है, मैंने तुम्हें वचन दे दिया है कि क्या है, कल जो भी हो तुम्हारा पुत्र तुम्हारे आंखों के सामने होगा तो मैं ज़रूर तुम्हारे पुत्र को खोज लाऊंगा। अभी क्या है, उसकी पत्नी अभी घर में नहीं है, तो क्या है, उसके पत्नी के प्रति तो हम उत्तरदायी है, उसके पत्नी के पति प्रति तो हम उत्तरदायी है, उसके लिए तो मैं ज़रूर उसे ढूंढ कर लाऊंगा। तभी सुशीला कहती है ठीक है, मेरे लिए ना सही, उसकी पत्नी मतलब भारवी की पत्नी के लिए तो आप ज़रूर भारवी को ढूंढ कर लाइए करके यहाँ पर फिर से वह विनती करती है। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट सेशन में हम देखेंगे कि भारवी से परिचित श्रीधर से मिलने के लिए कौन आए हैं और उनके बीच में क्या बातचीत होती है, क्या उनसे जो है भारवी की कोई पता लगती है, कब सुशीला पर चिंता मुक्त होगी, हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे। धन्यवाद।